Hello and welcome you all to Lers crack it. मेरा नाम है Abhishek. तो ये नेक्स्ट वीडियो है, फ्रेंच रिवॉल्यूशन चल रहा है WORLD HISTORY की सीरीज़ का। तो जिन स्टूडेंट्स ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो आप यूट्यूब चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए let's crack it का। और जिन्होंने यहाँ पे सब्सक्राइब किया हुआ है लेकिन टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया है तो वो भी आप ज्वाइन कर लीजिएगा, उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले गाइस बताना चाहूँगा कि जिन स्टूडेंट्स ने, जिन स्टूडेंट्स को Test Series लेनी है, यानी कि जो प्रिपरेशन अपना चाहते हैं कि ट्वेंटी थर्ड से पहले एक बार वो टेस्ट कर लें अपनी प्रिपरेशन कि उनकी प्रिपरेशन कैसी है, तो Test Series चल रही है RO/ARO एग्जाम के लिए। तो आप चाहें तो आप Test Series ज्वाइन कर सकते हैं। और कुछ स्टूडेंट्स को अगर पीडीएफ चाहिए तो इन कंटेंट की, तो वो पीडीएफ्स भी ले सकते हैं एज़ पर देयर कन्वीनियंस। तो अगर वो चाहते हैं तो वो मुझको seven double six five eight zero double four two one पर कॉल या मैसेज कर कर, मतलब व्हाट्सएप कर कर आप इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। चलिए, पिछली वीडियो में हम सीख रहे थे कि हमने पढ़ा था कि रॉबेस्पायर ने किस तरह से बहुत ज़्यादा वहाँ पर डिक्टेटरशिप वाइज में काम किया और उसके खुद के लोगों ने उसे पसंद करना बंद कर दिया था। बाद में एक कोर्ट ने उसको कन्विक्ट किया एक केस में और उसको खुद को गिलेटिन करने के लिए भेज दिया गया, यानी उसका सिर कलम कर दिया गया। फिर बाद में नेशनल असेंबली बनी, नेशनल असेंबली के बाद अब बनी एक डायरेक्टरी और उस डायरेक्टरी ने फ्रांस को रूल किया। तो उसको पढ़ते हैं। The fall of the Jacobin government allowed the wealthier middle classes to seize power, है ना। तो जब जैकोबिन गवर्नमेंट का फॉल हो गया, यानी कि रॉबेस्पायर खत्म हो गए, रॉबेस्पायर को मार दिया गया, allowed the wealthier middle class, है ना। तो जो वेल्दियर यानी कि जो रईस थोड़ी सी मिडिल क्लास हुआ करती थी उस टाइम पे, जो पढ़े लिखे लोग थे, उन्होंने पावर को सीज करना चाहा, अपने पास लेना चाहा। एक नया कॉन्स्टिट्यूशन इंट्रोड्यूस किया गया which denied the vote to non propertied sections of society. वापस से पहले अभी सभी मैन को हमने वोट डालने का हक दे दिया गया था पिछली वीडियो में, पिछली वीडियो में हमने पढ़ा था। अब वापस से क्या हो रहा है कि वापस से एक नया कॉन्स्टिट्यूशन बना, तो एक वैसा प्रोविजन लाया गया कि जिन लोगों के पास प्रॉपर्टी नहीं है उन लोगों को वोट डालने का हक नहीं मिलेगा। It provided for two elected legislative councils, कहा गया कि दो इलेक्टेड लेजिस्लेटिव काउंसिल बने जाएँगी, उसके बाद एक डायरेक्टरी अपॉइंट होगी। These then appointed a directory and executive made up of five members. तो एक डायरेक्टरी बनेगी, डायरेक्टरी में एक एग्जीक्यूटिव होगा और एक डायरेक्टरी होगी, एक एग्जीक्यूटिव होगा जिसके अंदर पाँच मेंबर्स होंगे। This was meant as a safeguard against the concentration of power in a one man executive as under the Jacobins. तो ये इसलिए किया गया क्योंकि पहले एक आदमी के अंदर सारी पावर आ गई थी, जैसे रॉबेस्पायर के पास सारी पावर चली गई थी, इससे ये सिचुएशन दोबारा ना पैदा हो, इसलिए ये चीज़ की गई। However the directors often clashed with the legislative councils who then sought to dismiss them. तो डायरेक्टर्स जो थे वो लेजिस्लेटिव काउंसिल क्लैशिंग होनी थी उनकी, तो इसलिए उनको बाद में डिसमिस कर दिया गया। The political instability of the directory paved the way for the rise of the military dictator Napoleon Bonaparte. तो डायरेक्टरी की जो इंस्टेबिलिटी थी, यानी डायरेक्टरी अपना काम सही से नहीं कर पा रही थी, यानी कि जो निदेशकों का अक्सर क्या हो रहा था, विधान परिषदों के साथ टकराव होता रहता था, तो यानी वो सही से काम नहीं कर रही थी। और निदेशिका जो थी राजनीतिक अस्थिरता के कारण वहाँ पर एक मिलिट्री डिक्टेटर यानी कि एक सैन्य तानाशाह का जन्म होता है, राइज होता है, उदय होता है, जिनका नाम है Napoleon Bonaparte. Through all these changes in the form of government, the ideals of freedom, of equality before the law, of fraternity remained inspiring ideals that motivated political movements in France.
ये सब दिक्कतें तो वहाँ पे हो ही रही थी, लेकिन जो उनके कुछ फ्रांस के लोगों के जो कुछ आइडियाज़ थे, जैसे कि आज़ादी का आइडियल, फ्रीडम का, इक्वलिटी बिफोर the law, यानी कानून के सामने सब सेम है, है ना, फ्रेटर्निटी यानी कि भाईचारा, रिमेन इंस्पायरिंग आइडियल्स। तो ये सब वो आइडियल्स थे जो इंस्पायर कर रहे थे लोगों को और मोटिवेट कर रहे थे कि फ्रांस में जो पॉलिटिकल मूवमेंट चल रहा है या पूरे यूरोप में जो पॉलिटिकल मूवमेंट चल रहा है वो वहाँ पर चलता रहे। तो वेमेन का रिवोल्यूशन की अगर मैं बात करूँ तो from the very beginning women were active, है ना, तो वेमेन बहुत ही एक्टिव पार्टिसिपेंट थी शुरुआत से ही फ्रेंच सोसाइटी के अंदर। They hoped that their involvement would pressure the, pressurize the revolutionary government to introduce measures to improve their lives. तो उनको लगा कि अगर वे प्रोटेस्ट करती रहेंगी तो जो सरकार है वो कुछ ऐसे कदम उठाएगी जिससे औरतों की जो स्थिति है वो बेहतर हो सके। Most women of the third estate had to work for a living. Simple सी बात है, हमें ये पता चल ही गया था कि थर्ड स्टेट के लोग ही फ्रांस में काम करते हैं। They worked as seamstresses और लैंड लॉन्ड्रेसेस, सोल्ड फ्लावर्स, है ना। सीमस्ट्रेस का मतलब होता है कि जो प्रेस वगैरह करती हैं, लॉन्ड्रेस हो गया जो कपड़े वगैरह धोती हैं, सोल्ड फ्लावर्स है ना, फूल बेचती थी, फ्रूट्स बेचती थी, वेजिटेबल्स मार्केट में, है ना। एम्प्लॉयड एज डोमेस्टिक सर्वेंट्स, है ना, डोमेस्टिक सर्वेंट्स की तरह काम करती थी घरों में इन लोगों के जो थोड़े से प्रॉस्परस लोग हुआ करते थे। Most women did not have access to education और जॉब ट्रेनिंग। तो ज़्यादातर औरतों को एजुकेशन का सोर्स वहाँ पे एक्सेस नहीं था, वो पढ़ाई लिखाई नहीं कर सकती थी। जो सिर्फ अमीर लोगों की जो बेटियाँ हुआ करती थी या वेल्दियर मेंबर्स की जो फैमिली के मेंबर हुआ करते थे, लेडी मेंबर जो हुआ करते थे, वही किसी कॉन्वेंट स्कूल में जाकर पढ़ सकते थे। उसके बाद उनकी फैमिलीज़ एक अच्छी शादी उनके लिए अरेंज करा करती थी। Working women had also to care for their families. ये सिंपल सी बात आज भी है और तब भी थी कि जो वर्किंग वीमेन है उसको घर का भी काम करना पड़ता है और अपने ऑफिस का भी काम करना पड़ता है, है ना। खाना बनाना है, पानी लेके आना है, क्यू अप फॉर ब्रेड, है ना, ब्रेड के लिए लाइन में लगना है, बच्चों को देखना है, तो ये सब काम वर्किंग वीमेन को करने होते हैं, चाहे वो, अ, इंडिया की बात हो चाहे किसी और देश की बात हो। Their wages were lower than those of man. और ये भारत में भी है और था और दूसरे देशों में भी था कि जो औरतों को सेम काम करने के लिए मर्दों को ज़्यादा यानी कि पुरुषों को ज़्यादा, अ, पैसे मिलते हैं, लेकिन औरतों को कम पैसे मिलते हैं। In order to discuss and voice their interest women started their own political clubs. तो अपनी बातों को रखने के लिए और अपनी आवाज़ को सुनाने के लिए औरतों ने अपने पॉलिटिकल क्लब्स बनाने शुरू कर दिए, अपना न्यूज़पेपर निकालना शुरू कर दिया। About sixty women's clubs came up in different French societies. तो साठ विमेन क्लब अलग अलग डिफरेंट फ्रेंच सोसाइटीज़ में आने लगे। Society of revolutionary and republican women was the most famous of them, है ना। एक सोसाइटी बनाई गई, society of revolutionary and republican women, ये बहुत ज़्यादा फेमस थी वहाँ पर। मेन डिमांड इनकी क्या थी कि उनको औरतों को भी यानी कि विमेन को भी सेम पॉलिटिकल राइट मिलने चाहिए जैसे कि पुरुषों को मिलते हैं। विमेन डिसअपॉइंट हुई 1791 के, अ, कॉन्स्टिट्यूशन से, क्योंकि सभी औरतों को, चाहे वो अमीर हों चाहे वो गरीब हों, सभी को पैसिव सिटीजन्स बना दिया गया था, यानी निष्क्रिय नागरिक बना दिया गया था, वे लोग वोट नहीं दे सकते थे।
They demanded the right to vote, औरतों की डिमांड थी कि उनको राइट टू वोट मिले, वोट डालने का अधिकार मिले, to be elected to the assembly, assembly में आने का अधिकार मिले, क्योंकि असेंबली में जो इलेक्टर्स थे वो पचास हज़ार आदमी हुआ करते थे और फिर सात सौ पैंतालीस जो चुने जाते थे नेशनल असेंबली के लिए वो भी आदमी हुआ करते थे। यानी कि नेशनल असेंबली में औरतें नहीं आ सकती थी, ना ही वो वोट दे सकती थी, ना ही वो आ सकती थी। तो उनकी डिमांड थी कि असेंबली में औरतों को आना चाहिए और वो पॉलिटिकल ऑफिस जैसे कि प्राइम मिनिस्टर की पोस्ट हुई, प्रेसिडेंट की पोस्ट हुई, चीफ मिनिस्टर की पोस्ट हुई, तो वो ये पोस्ट भी हेल्ड करें, यानी कि उनके पास ये पोस्ट हों। Only then they felt would their interest be represented in the new government. तो वो उनका कहना था कि तभी उनको लगेगा कि उनका जो इंटरेस्ट है, यानी कि औरतों के जो हक की बात है, वो सरकार जो है वो सुन रही है। In the early years the revolutionary government did introduce laws that help improve the lives of women. तो शुरुआत में तो रिवोल्यूशनरी गवर्नमेंट ने कुछ कानून ऐसे पास किए जिससे औरतों को हेल्प मिली। Together with the creation of state schools, schooling was made compulsory, है ना। स्टेट स्कूल बनाने के बाद स्कूलिंग को कंपलसरी कर दिया गया सभी लड़कियों के लिए। पहले सिर्फ नोबल क्लास की लड़कियां पढ़ा करती थी, बड़े क्लास की लड़कियां पढ़ा करती थी, जो रईस लोग हुआ करते थे, अब सभी लड़कियां पढ़ेंगी। Their fathers could no longer force them into marriage against their will. तो अब उनकी मर्जी के खिलाफ उनकी शादी की जाएगी, ये प्रचलन भी खत्म होने लगा। मैरिज को एक कॉन्ट्रैक्ट बना लिया गया, entered into freely and registered under civil law. तो मैरिज एक सिविल लॉ के अंडर आ गया और अब जब दो पर्सन के बीच में शादी होगी तो वो कानूनन दर्ज होगी रजिस्ट्रार के पास। डिवोर्स को लीगल कर दिया गया। अगर दो पर्सन चाहते हैं, लड़का लड़की हस्बैंड वाइफ चाहते हैं कि वो अलग अलग रहें तो डिवोर्स ले सकते हैं। And could be applied for by both women and man. तो औरत भी अप्लाई कर सकती है डिवोर्स के लिए और पुरुष भी अप्लाई कर सकता है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ इनमें से कोई एक ही पर्सन कर सकता है, दोनों पर्सन कर सकते हैं। Women could now train for jobs, अब वो जॉब्स के लिए ट्रेनिंग हो सकती है उनकी, आर्टिस्ट बन सकती हैं वे, और रन स्मॉल बिजनेसेस, और कुछ बिजनेस भी वे चला सकती हैं। Women's struggle for equal political rights however continued. अभी भी लेकिन उनको पॉलिटिकल राइट्स इक्वल नहीं मिले थे, तो उसके लिए स्ट्रगल उनका चल रहा था। जब 1793-94 में रेन ऑफ टेरर हुआ, new government issued laws ordering closure of women's club. तो इस टाइम पे, यानी रॉबेस्पायर के टाइम पे वुमेन क्लब को बंद कर दिया गया और बैन कर दिया गया सभी पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ को जो औरतें करती हैं, क्योंकि रॉबेस्पायर अपने आप में एक डिक्टेटर की तरह काम कर रहे थे। Many prominent women were arrested and a number of them executed. तो एग्जीक्यूट का मतलब होता है या तो मार देना या निकाल देना किसी को कहीं से। तो कई सारी प्रोमिनेंट वुमेन यानी जो बहुत फेमस वुमेन थी वहाँ पे, उनको अरेस्ट कर लिया गया और कई लोगों को मार दिया गया। Women's movements for voting rights and equal wages continued through the next 200 years in many countries of the world. तो जो वुमेन राइट्स थे कि भाई हमको जो वुमेन के मूवमेंट थे, है ना, उनके आंदोलन थे कि उनको वोटिंग के राइट मिले, ये आगे आने वाले 200 सालों तक कई देशों में चलता रहा। हम भी पाते हैं कि उन्नीस सौ सैंतालीस में जब हम आज़ाद हुए, 1950 में जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बना, 1951, 1950 में जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बना, तो इंडिया ने शुरू में ही सभी पर्सन्स को, चाहे वो औरतें हों, ट्रांसजेंडर हों, मेल हों, एटीन प्लस जितने भी पर्सन हैं सभी को हमने वोट डालने का हक दिया। The right for the vote was carried out through an international suffrage movement. एक अंतर्राष्ट्रीय सफरेज मूवमेंट हुआ कि जो भी पर्सन अट्ठारह प्लस होगा सभी को, या जिस कंट्री की जैसी सिचुएशन है, जैसी कंडीशन है, या वो रखना चाहे अठारह रखे इक्कीस रखे, तो सफरेज मूवमेंट होना चाहिए। During the late nineteen and early twentieth century सभी देशों में ये हुआ, जिससे कि वहाँ पे लोगों को वोट डालने का हक मिले। The example of the political activities of France, यानी कि French women during the revolutionary years was kept alive as an inspiring memory. 1946 में फ्रांस में औरतों को वोट डालने का हक मिला। देखिए 1790 की बात चल रही है, 1790 में 91 में आप कह सकते हो शुरू हुआ, नेशनल असेंबली बनने के बाद, कॉन्स्टिट्यूशन बनने के बाद औरतों ने डिमांड करनी शुरू करी। 1946 में जाके, यानी कि भारत से सिर्फ तीन या चार साल पहले की बात कर रहे हैं, है ना। भारत को जब भारत ने आज़ाद आज़ादी मिलने के बाद लोगों को, अपने यहाँ के लोगों को हक दिया, उससे तीन चार साल पहले की बात है, वहाँ पर फ्रांस में औरतों को वोट डालने का हक मिला। यानी कि 1946 से पहले तक वहाँ पर औरतें वोट नहीं डाल सकती थी, सिर्फ पुरुष ही वोट डाल सकते थे। बात करते हैं life of a revolutionary women. एक रिवोल्यूशनरी वीमेन थी ओलंपिक डी गॉग्स, तो ये 1748 से 1793 तक जीवित रही हैं। तो इनकी बात है, ये पूछा जा सकता है आपसे कि इन्होंने क्या काम किया था। तो Olympe was one of the most important of the political active movement women in revolutionary France. तो जो क्रांतिकारी फ्रांस था उसमें मोस्ट जो पॉलिटिकली एक्टिव वुमेन थी उसमें से एक ओलंपी भी थी। इन्होंने प्रोटेस्ट किया against the constitution and the declaration of rights of man. तो उन्होंने कहा कि जो कॉन्स्टिट्यूशन और डिक्लेरेशन है कि पुरुष को अधिकार मिलेगा, तो खाली पुरुष को ही अधिकार क्यों मिले, औरतों को अधिकार क्यों नहीं मिलेगा, इसके खिलाफ इन्होंने प्रोटेस्ट किया, इसका विरोध किया। और and citizen as the excluded women, क्योंकि उन्होंने वीमेन को एक्सक्लूड कर दिया था इसमें से, इसलिए 1791 में इन्होंने खुद से एक डिक्लेरेशन लिखा rights of women and citizen का। जिस तरह से एक पुरुष के लिए लिखा गया था declaration of rights of man and citizen, उसी प्रकार से इन्होंने खुद एक declaration of rights of women and citizen लिखा, जिसको इन्होंने क्वीन को दिया, address to the queen and to the members of the national assembly, और नेशनल असेंबली के लोगों के लिए लिखा उन्होंने कहा, और उनसे रिक्वेस्ट की कि इस पर काम किया जाए। 1793 में ओलंपी ने क्रिटिसाइज़ किया जैकोबिन क्लब की गवर्नमेंट को, क्योंकि उसने तानाशाह की तरह काम कर रखा था रॉबेस्पियर ने। She was tried by the national convention, national convention ने उसको ट्राई किया, ट्राई का मतलब होता है उस पर केस चलाया, बाद में उनको राजद्रोह के केस में पकड़ा गया और बाद में उनको मार दिया गया। She was executed. फिर फ्रांस में स्लेवरी खत्म होती है, ये इंपॉर्टेंट है, एबॉलिशन ऑफ स्लेवरी। तो one of the most revolutionary social reforms जो जैकोबिन टाइम के क्लब के टाइम पे, जैकोबिन सरकार जब थी 1792, 93, 94 के टाइम पे, तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सोशल रिफॉर्म उस टाइम पे जो हुआ था वो था कि वहाँ पे स्लेवरी को ख़त्म कर दिया गया था, यानी कि दास प्रथा को ख़त्म कर दिया गया।
कॉलोनीज़ जो थी कैरिबियन में, जैसे कि मार्टिनिक है ना, गुआडलूप, सैन डोमिंगो, ये इंपॉर्टेंट सप्लायर्स थे कमोडिटीज़ के, जैसे कि तंबाकू हो गया, इंडिगो नील हो गया, चीनी हो गई, कॉफ़ी हो गई, तो ये सब जगहों पे ये सब की खेती हुआ करती थी। But the reluctance of Europeans to go and work in distant and unfamiliar lands meant a shortage of labour on the plantations. देखिए यहाँ पर लोग नहीं हुआ करते थे कैरिबियन देशों में, मार्टिनिक में, गुआडलूप में, सैन डोमिंगो में, वहाँ पे इतने लोग नहीं थे। तो अफ्रीका से या गरीब लोग जो थे, कई लोगों को वहाँ पर ले जाया जाता था और उनसे कहा जाता था कि आपको खेती करनी है, जैसे टबैको की, इंडिगो की, शुगर की, कॉफ़ी की, इन सबको आप, इन सब की आपको खेती। तो इससे क्या हुआ, so this was met by triangular slave trade, है ना। तो एक ट्रायंगुलर स्लेव ट्रेड बन गया, एक ट्रायंगल बन गया और स्लेव ट्रेड। देखिए आप देख सकते हैं कि यहाँ पे यूरोप है, है ना, ऊपर यूरोप है, नीचे अफ्रीका है, ये अफ्रीका है और इधर अमेरिका है, बीच में अटलांटिक ओशन है, अटलांटिक महासागर है। तो ये अमेरिका है और अमेरिका में यहीं पे कैरिबियन है और नीचे साउथ अमेरिका है, ऊपर नॉर्थ अमेरिका, नीचे साउथ अमेरिका। तो आप देख सकते हैं कि ये अपने आप में क्या बन गया, ट्रायंगल बन गया कि यूरोप के लोग जो होंगे वो अफ्रीका से स्लेव्स को लेंगे और अफ्रीका के स्लेव्स को लेके अमेरिका लेके जाएंगे कैरिबियन देशों में, यहाँ पर वो खेती करेंगे, यूरोपियंस उसका फ़ायदा उठाएंगे और वापस से पैसा यूरोप चल जाएगा, यूरोप से वापस लोग अफ्रीका आएंगे, यहाँ से स्लेव्स लेंगे। तो ये एक ट्रायंगल की तरह ये प्रोसेस चलता रहेगा। तो एक ट्रायंगुलर स्लेव ट्रेड बन रखा था जिसको ख़त्म किया गया। French merchant sailed from the ports of Bordeaux और नैंटीज, ये पूछा जा सकता है, पिछली बार भी एक क्वेश्चन पूछा गया था कि एक पोर्ट का नाम दे दिया गया, पूछ लिया गया कि ये बहुत ही फेमस पोर्ट है और ये किस देश में है। तो इस प्रकार से पूछा जा सकता है कि बॉर्डिक्स या नैंटीज, ये जो दो सिटी हैं आप कह सकते हो कि इनके जो पोर्ट हैं वो कहाँ पर हैं, तो इनके जो पोर्ट्स हैं वो अफ्रीकन कोस्ट पे हैं, सॉरी अफ्रीकन कोस्ट पे नहीं है, ये फ्रांस के कोस्ट में है। यहाँ से अफ्रीकन कोस्ट पे जाते थे, where they bought slaves from local chieftains. तो अफ्रीका की कोस्ट पे जाकर वे लोकल लोगों से वहाँ पे स्लेव्स खरीदा करते थे। लेकिन ये बॉर्डिक्स और नैंटीज जो ये जगह है ये कहाँ पे है, ये फ्रांस में है। ब्रांडेड एंड शेकल्ड, यानी कि उनको ब्रांड कर दिया गया, उनके ऊपर ब्रांडिंग कर दी गई कि भाई ये किसका है, शेकल्ड कर दिया गया। शेकल्ड का मतलब होता है कि उनको चेन में बांध दिया गया। स्लेव्स को बहुत ज़्यादा बुरी तरह से पैक किया जाता था शिप्स में और तीन महीने लंबे की जर्नी पर उनको भेज दिया जाता था कि वो अटलांटिक ओशन को पार कर कर कैरिबियन देशों में पहुँचेंगे। तो बहुत ही, मतलब आप कह सकते हो बहुत ही गंदी तरीके से उनको शिप्स में भरा जाता था और बहुत ज़्यादा ह्यूमन वायलेशन, ह्यूमन राइट्स का वायलेशन हुआ करता था, जिसकी उस टाइम पे कोई परिभाषा नहीं हुआ करती थी। There they were sold to plantation owners, तो वहाँ पे उनको बेच दिया जाता था पर्सन्स को। जो एक्सप्लोइटेशन था स्लेव लेबर का made it possible to meet the growing demand, तो जिससे कि यूरोपियन मार्केट्स की जो डिमांड थी उसको, जैसे कि चीनी की डिमांड, कॉफ़ी की डिमांड, नील की डिमांड, इन डिमांड को पूरा करने के लिए स्लेव ट्रेड बहुत ज़्यादा फ्लरिश कर रहा था। पोर्ट सिटीज़ जो थे जैसे कि बॉर्डिक्स हो गया, नैंटीज हो गया, और their economic prosperity to the flourishing slave trade. जैसे जैसे स्लेव ट्रेड बढ़ता जा रहा था उसी प्रकार से नैंटीज या बॉर्डिक्स का जो पोर्ट सिटी था, यानी कि जहाँ पे बंदरगाह था, ये शहर भी फेमस होते जा रहे थे क्योंकि यहाँ पर खूब सारा सामान बन बनकर कैरिबियन देशों से आ रहा था। Throughout the eighteen century there was little criticism of slavery in France. तो एटीन सेंचुरी यानी सेवनटीन हंड्रेड्स के सालों में अगर देखा जाए तो फ्रांस में स्लेवरी का जो क्रिटिसिज्म था वो नहीं हुआ, यानी वहाँ पे कोई बुराई नहीं कर रहा था। National Assembly held long debates about whether the rights of man should be extended to all French subjects including those in the colonies. तो फ्रेंच नेशनल असेंबली ये भी डिस्कस कर रही थी कि जो राइट्स ऑफ मैन हमने दिए हैं, यानी कि पुरुषों को जो अधिकार मिले हैं, क्या वो सभी फ्रेंच लोगों, फ्रांस के लोगों को मिल जाएँ या फिर ये उन लोगों को भी मिल जाएँ जो फ्रांस की कॉलोनीज़ के अंदर रहते हैं, क्या उनको भी फ्रेंच सिटीजन्स मान लिया जाए। तो इस पर भी नेशनल असेंबली ने काफ़ी डिबेट किया। But it did not pass any law fearing opposition from businessman whose incomes depended on the slave trade. लेकिन उन्होंने वो सिंपल सी बात है, इंडिया में भी ऐसी होता है कि सरकार कानून पास नहीं करती है क्योंकि बड़े-बड़े लोग नाराज़ हो जाते हैं। तो इसी वजह से वहाँ पर भी कानून को पास नहीं किया गया क्योंकि उन, उनको ये डर था कि इससे जो बड़े बिजनेसमैन हैं जिसको स्लेव ट्रेड से फ़ायदा हो रहा है उनका नुकसान हो जाएगा। It was finally the convention, एक कन्वेंशन हुआ 1794 में जिसने कहा कि सभी स्लेव्स को फ्री कर दिया जाएगा जो भी फ्रेंच फ्रांस की ओवरसीज़ पोजेशंस में है। फ्रांस की ओवरसीज़ जितनी भी टेरिटरी है, है ना, ओवरसीज़ का मतलब हो गया समुद्र पार, दूसरे दूसरे देशों में जितनी प्रॉपर्टीज़ हैं जहाँ पर भी स्लेव ट्रेड हो रहा है या फ्रांस के लोगों ने स्लेव्स बना रखे हैं, उन सभी को आज़ाद कर दिया जाएगा। This however turned out to be a short term measure. 10 साल बाद नेपोलियन ने रीइंट्रोड्यूस कर दी स्लेवरी, यानी कि 1794 में तो उसको ख़त्म किया गया, लेकिन 10 साल बाद नेपोलियन ने वापस से स्लेवरी को इंट्रोड्यूस कर दिया गया। अ, उसके द्वारा plantation owners understood their freedom as including the right to enslave African Negroes. तो जो प्लांटेशन ऑनर्स थे वो ये समझते थे कि उनके फ्रीडम का मतलब ये है कि अफ्रीकन के जो नीग्रोज हैं, अफ्रीका के जो नीग्रोज लोग हैं, उनको वो अपने इकोनॉमिक इंटरेस्ट के लिए कैदी या स्लेव बना सकते हैं, दास बना सकते हैं। स्लेवरी को फाइनली जो अबॉलिश किया गया फ्रेंच कॉलोनी में 1848 में किया गया। क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे कि फ्रांस में फाइनली जो स्लेवरी अबॉलिश की गई वो कब की गई थी? वो 1848 में की गई थी। रिवॉल्यूशन और हर रोज़ की ज़िंदगी वहाँ पे कैसी थी, तो एक इंपॉर्टेंट लॉ जो आता है वो आता है स्टॉर्मिंग ऑफ द बेस्टल। जब बेस्टल को तोड़ा गया 1789 में, तब आता है कि एबॉलिशन ऑफ सेंसरशिप। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सेंसरशिप क्या होता है, मान लेते हैं कोई अखबार है तो अखबार अपना संपादकीय लिखता है, एडिटोरियल लिखता है, तो उसमें वो सरकार की जो उस टाइम पे नीतियाँ चल रही होती हैं उनकी बुराइयाँ कर सकता है, है ना। तो अखबार से लोगों के बीच, लोगों के बीच में एक, अ, एक सेकंड पॉइंट चलता है। एक तो सरकार अपना वक्तव्य दे रही है, एक सरकार अपना पॉइंट रखती है कि भाई हम तो अच्छा अच्छा कर रहे हैं, तो जो न्यूज़पेपर है वो क्या करता है, वो एक ऐसा पॉइंट निकाल के लाता है कि उस जो वो सरकार कर रही है उसमें क्या कमी है उसको बताने का काम न्यूज़पेपर करता है। तो उस टाइम पे क्या होता था, सेंसरशिप होती थी। सेंसरशिप में क्या होता था कि अखबार जो भी छापता था पहले उससे पहले उसको सरकारी लोग दिखा करते थे। अगर वो सरकार के खिलाफ है तो उसको हटा दिया जाता था, अगर वो सरकार के खिलाफ नहीं है तो उसको छापने दिया जाता था। ओल्ड रिजीम में यानी कि 1789 से पहले जितने भी रिटन मटेरियल थे या कल्चरल एक्टिविटी होती थी, चाहे वो किताबें हों, अखबार हों, कोई प्ले होता है, वो पब्लिश और परफॉर्म तभी हो सकता था जब किंग उसे अप्रूव कर दे कि हाँ आप इस किताब को छाप सकते हो, इस न्यूज़पेपर को छाप सकते हो। Now the declaration of rights of man and citizen proclaim freedom of speech and expression to be a national right. तो जो राइट ऑफ मैन था उसने कह दिया कि फ्रीडम ऑफ स्पीच और एक्सप्रेशन अब एक प्राकृतिक राइट है, नेचुरल राइट है, और ये आपसे कोई नहीं छीन सकता।
तो आपको जो लिखना है, जो छापना है छाप सकते हो आप, आपको कोई रोकने वाला नहीं है। न्यूज़पेपर हो गए, पैम्फलेट्स, किताबें, printed pictures flooded the town of France from where they travel rapidly into the country. तो धीरे धीरे इस न्यूज़पेपर वगैरह जो हैं, क्योंकि अब इन पे सेंसरशिप बंद हो गई तो बहुत ही तेज़ी के साथ ये छपने लगे। They all described and discussed the events and changes taking place in France. तो freedom of the press also meant that opposing views of events could be expressed, each side sought to convince the others. तो जो फ्रीडम ऑफ द प्रेस थी, यानी प्रेस की फ्रीडम की वजह से क्या हेल्प मिली कि दोनों तरह के व्यूज़ आने लगे। मान लेते एक सरकार है, सरकार अपने कुछ व्यूज़ देगी, ये गवर्नमेंट है और ये न्यूज़पेपर का एडिटोरियल है, है ना। तो गवर्नमेंट भी अपने व्यूज़ देगी किसी स्कीम पे। मान लेते कोई स्कीम लाई, कोई योजना लाई सरकार, तो सरकार ने उसमें क्या किया, सरकार क्या कर रही है, सरकार कहेगी भाई हम तो अच्छा अच्छा कर रहे हैं सभी लोगों के लिए, लेकिन हर चीज़ जो अच्छी है वो अच्छी नहीं होती है, उसको पता करने का काम किसका है, न्यूज़पेपर के एडिटोरियल का है, संपादकीय का है। तो आप भी जो भी प्रिपरेशन कर रहे हैं, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आपके अंदर न्यूज़पेपर रीडिंग की हैबिट नहीं है तो आप चाहे हिंदी का अखबार लें चाहे English का अखबार लें, पूरा अखबार ना पढ़ें, सिर्फ एडिटोरियल यानी कि संपादकीय का पेज जरूर पढ़ना शुरू कर दें, whether you are a reader of English newspaper और चाहे आप हिंदी का अखबार पढ़ते हो। अब जिस भी अखबार को पढ़ते हो पूरा अखबार ना पढ़ो, शुरू में संपादकीय का पेज जरूर पढ़ना शुरू कर दो, इससे आपकी रीडिंग हैबिट भी सुधार आएगा और आपको समझ में भी आएगा कि संपादकीय में यानी कि सरकार के कामों में क्या कमियां हैं। तो plays, songs and festive processions attracted large numbers of people. तो कई सारे प्ले होने लगे, गाने गाने लगे, है ना, उसको कई सारे लोगों ने उसको अट्रैक्ट किया, अट्रैक्ट हुए उसकी तरफ। This was one way they could grasp and identify with ideas such as liberty और जस्टिस। तो ये एक तरीका था जिससे लोगों को लिबर्टी, जस्टिस के बारे में पता चला और पॉलिटिकल फिलोसफर्स थे, उन्होंने काफ़ी ज़्यादा लिखना शुरू कर दिया क्योंकि अब अखबार इंडिपेंडेंट हो गए थे और लोग उसको ईजिली पढ़ सकते थे। 1804 में जो नेपोलियन बोनापार्ट थे, crowned himself emperor of France. तो नेपोलियन बोनापार्ट ने अपने आप को फ्रांस का राजा घोषित कर दिया 1804 में। इंपॉर्टेंट है। He set out to conquer neighbouring European countries, dispossessing dynasties and create kingdoms where he placed members of his family. तो उसने क्या करना शुरू कर दिया, उसने डिक्टेटर की तरह अपने एम्पायर को बढ़ाना शुरू कर दिया। पहले वो सिंपल एक आर्मी में एक पर्सन हुआ करता था, वो नेपोलियन बोनापार्ट फ्रांस का राजा बन गया वापस से। उसने यूरोप के जो आसपास के कंट्रीज़ थे, नेबर कंट्रीज़ थे, पड़ोसी मुल्क थे, सबको हराना शुरू कर दिया, उन सबकी डायनेस्टीज़ को ख़त्म करना शुरू कर दिया और वहाँ पे जो किंगडम बनाए उन किंगडम पे अपने फैमिली के मेंबर को उसने रखना शुरू कर दिया, यानी कि नेपोटिज्म की काम उसने शुरू कर दिया। Napoleon saw his role as a moderniser of Europe. Napoleon ने कहा कि मैं एक मॉडर्नाइजर हूँ जो पूरे यूरोप को मॉडर्नाइज करेगा, यानी कि इसको आप कह सकते हो आधुनिकीकृत करेगा। He introduced many laws such as the protection of private property. उसने कहा भाई प्राइवेट प्रॉपर्टी सुरक्षित रहनी चाहिए, है ना, uniform system of weights and measures, है ना, जैसे जो केजी वाला सिस्टम है, केजी, है ना, ग्राम्स वाला जो सिस्टम था, जो यूनिफॉर्म सिस्टम है वेट्स और मेजर्स का, या डेसिमल सिस्टम का, डेसिमल सिस्टम के थ्रू जो प्रोवाइड होता है, वो नेपोलियन ने वहाँ पे इंट्रोड्यूस किया। इनिशियली नेपोलियन को सब लग, सबको लगा कि नेपोलियन एक अच्छा आदमी है, वो लिबरेटर है, लेकिन बाद में लोगों को समझ में आया कि वो लिबरेटर नहीं है, वो डिक्टेटर है।
But soon the Napoleonic armies came to be viewed everywhere as an invading force. तो बाद में धीरे धीरे लोगों को लगने लगा कि नेपोलियन की जो आर्मी थी वो कहीं भी घुसपैठ कर जाती थी। He was finally defeated at Waterloo in 1815। तो ये इंपॉर्टेंट है कि वाटरलू में 1815 में ये हार गया। भारत में 1815 में क्या हो रहा था? अगर आप Uttarakhand की बात करें तो Uttarakhand में ट्रीटी ऑफ सगौली हो रही थी नेपाल और गुरखा रूलर्स के बीच में, ब्रिटिश और गुरखा रूलर्स के बीच में 1816, 1815, 1816 के आसपास, है ना। आप उससे लगा सकते हैं कि भारत में क्या चल रहा था और यूरोप में क्या हो रहा था। Many of his measures that carried the revolutionary ideas of liberty and modern laws to other parts of Europe had an impact on people long after Napoleon had left. Ideas of liberty and democratic rights were the most important legacy. तो लिबर्टी का आइडिया, डेमोक्रेटिक हक मिलेंगे, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लेगेसी थी किसकी? फ्रेंच रिवॉल्यूशन की, है ना। तो फ्रांस के रिवॉल्यूशन से ये दुनिया को मिला कि लिबर्टी का आइडिया, सबको आज़ादी है और डेमोक्रेटिक राइट्स हैं, यानी कि लोकतांत्रिक हक हैं, तो ये सबको लोगों को फ्रेंच रिवॉल्यूशन से मिला। These spread from France to the rest of Europe. धीरे धीरे ये फ्रांस से बाकी पूरे यूरोप में फैलना शुरू हुआ। फ्यूडल सिस्टम ख़त्म कर दिया गया। Colonized peoples rework the idea of freedom from bondage, है ना। कोलोनाइज्ड पीपल जो थे उन्होंने वापस से काम शुरू करना, करना शुरू करा और उनको बॉन्डेज से, यानी कि जो बंधन उनके ऊपर बांध दिया गया था, जिनको स्लेव ट्रेड से बांध दिया गया था, उन सबको फ्रीडम मिलने लगी। टीपू सुल्तान और राम मनोहर, जो राम मोहन रॉय थे, राजा राम मोहन रॉय, उन्होंने भी आइडियाज़ को अपनाया, जो फ्रांस के रिवोल्यूशन आइडियाज़ थे वो उन्होंने भारत में अपनाए। सो दैट्स ऑल। तो ये था फ्रेंच रिवोल्यूशन। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट था फ्रेंच रिवोल्यूशन, जिन्होंने आपने अगर कंप्लीट नहीं देखा है उसको कंप्लीट देख लीजिएगा। इससे काफ़ी सारे क्वेश्चन है जब आप ट्वेंटी थर्ड में एग्जाम देंगे या वर्ल्ड, क्योंकि ये WORLD HISTORY का पार्ट है, WORLD HISTORY Upper pcs में भी बहुत ज़्यादा आती है, Upper pcs Prelims में भी आएगी, Upper pcs Mains में भी आएगी, तो वहाँ पर भी इससे सवाल आपसे बनेंगे। तो ये Upper pcs Prelims Mains वालों के लिए और RO/ARO twenty third जनवरी के पेपर वाले के लिए, सबके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जिसको बहुत अच्छे तरीके से देखते रहिएगा, जो इंपॉर्टेंट लगता है आप उसके नोट्स बना लीजिएगा। अगर आप नोट्स बनाने से टाइम सेव करना चाहते हैं तो आप इसकी पीडीएफ ले सकते हैं। उसके लिए आप मुझे कॉल या व्हाट्सएप कर लीजिएगा seven double six five eight zero double four two one पर। और को-, वीडियो को प्लीज़ ज़रूर लाइक कर दीजिएगा, जिससे मुझे थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता रहे। चलिए, thank you and bye bye.